जय हिंद, गुड मॉर्निंग। एक बार फिर से आप सभी बच्चों का स्वागत है। आज तारीख है आपके सामने 18 march 2024 और हम लोग हमारे आसपास क्या हो रहा है उन खबरों पर चर्चा करेंगे। सबसे बड़े समाचार की अगर बात करते हैं तो आपको पता है कि लोकसभा के चुनाव की तिथियां जारी कर दी गई हैं। किसके द्वारा तिथियां जारी की जाती हैं? तो राष्ट्रीय चुनाव आयोग, राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा यह तारीखें जारी की जाती हैं। तो उसके बारे में भी चर्चा करेंगे, साथ में और भी कई सारी खबरें हैं तो उनके बारे में भी नजर मारेंगे। तो आप देख सकते हो 18 march 2024, घड़ी में बज चुके हैं सुबह के 8। daily current affairs अर्थात दैनिक समसामयिकी की आपके शिवम सर के साथ। ठीक, आइए पिछली क्लास में का होमवर्क देखते हैं। पिछली क्लास में हम लोगों ने होमवर्क एक देखा था। यहां पर आपको बताना था प्राइम मिनिस्टर मोदी ने पुनर्विकसित कोचरब आश्रम का उद्घाटन किया है। ठीक है, यह किस राज्य में स्थित है? PM Modi has inaugurated the redeveloped Kochrab Ashram, in which state is it located? क्या यह उत्तर प्रदेश में स्थित है, उड़ीसा में स्थित है, या गुजरात या हरियाणा? उत्तर क्या होगा? पीहू, साक्षी, संजू, राजू, राजकिशोर, Aman, Shiv, Sanjeet, very good, Lakshmi, Arjun, Suraj, mister hacker, Amnish, Anisha, Shivam, Nishi, Dhanwanti, Dolly, बहुत बढ़िया, क्या बात है, दिल खुश कर दिया सुबह सुबह आप सभी ने। और इसका उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गुजरात हो जाएगा। क्या हो जाएगा आंसर? गुजरात हो जाएगा। और इसके बारे में बहुत सारे बच्चों ने बिल्कुल सही तरीके से उत्तर भी लिखा है। और जब हम लोगों ने क्लास में देखा था, पढ़ा था, तब विस्तार से इसके बारे में पढ़ा भी था, जाना भी था। यहां पर लिखा है सिमरन जी ने कोचरब आश्रम गुजरात पर है। इसकी स्थापना 1915 में महात्मा गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद भारत का पहला आश्रम। इसके अलावा जो अदर विकल्प हैं, अन्य विकल्प हैं, एक्स्ट्रा ऑप्शन, उनके बारे में बताया गया है कि साहब फीनिक्स सेटलमेंट 1904 में स्थापित किया गया, टॉलस्टॉय फार्म 1910 में स्थापित किया गया, सेवाग्राम 1936 में स्थापित किया गया। गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल हैं, दूसरे कार्यकाल के लिए बने हैं। ठीक है, इसके अलावा राजीव जी ने भी यही जानकारी दी है बहुत बढ़िया तरीके से, और पवन जी ने भी यही उत्तर लिखा है, शानदार, बहुत बढ़िया। और राजीव जी ने आखिरी पर दो पंक्तियां भी लिखी हैं और ये पंक्तियां बड़ी ही शानदार सी लगी हैं मुझे। सुंदरता सस्ती है, चरित्र महंगा है। सुंदरता सस्ती है, समय के साथ ढल जाती है, लेकिन चरित्र काफी महंगा है, है ना।
घड़ी सस्ती है लेकिन वक्त बहुत महंगा है। घड़ी सस्ती है, कितनी भी बड़ी घड़ी हो, है ना, बड़े अलग अलग ब्रांड्स की घड़ियां आती हैं, सस्ती भी आती है, महंगी भी आती है, लेकिन जो कीमत आपके वक्त की है वो और किसी भी चीज की नहीं है, ऐसा यहां पर बताया गया है। क्या बोला गया है एक बार फिर से सुनिएगा। सुंदरता सस्ती है, चरित्र महंगा है। घड़ी सस्ती है, वक्त महंगा है। चलिए, और उसी वक्त को बचाते हुए हम लोग थोड़ा स्पीड बढ़ाएंगे और हमारे भारत की तस्वीर है, इन्हीं की सेवा करने के लिए, भारत माता की सेवा करने के लिए आपको जल्दी से सिलेक्शन लेना है, जल्दी से किसी महत्वपूर्ण पद पर पहुंचना है, ताकि आप अपने जो कर्तव्य हैं उसको किसी न किसी अथॉरिटी के साथ पूरा कर सकें। आइए, यहां पर देखिए सेनाएं बैठी हुई हैं। अब यहां पर सेनाएं क्यों बैठी हुई हैं, आखिर ऐसा क्या होने वाला है? तो आप बोलेंगे भारतीय सेना का दस्ता संयुक्त सैन्य अभ्यास लामितिये 2024 के 10वें संस्करण में भाग लेने के लिए सेशेल्स के लिए रवाना हुआ। सेशेल्स के लिए रवाना हुआ। मतलब यहां पर आपने तीन चीजें देख ली। पहला, तीन चार चीजें आपने देख ली। पहला, लामितिये एक्सरसाइज। कौन सी एक्सरसाइज? लामितिये एक्सरसाइज 2024। कौन सा संस्करण? आप बोलेंगे साहब इसका 10वां संस्करण हो जाएगा। पिछला संस्करण 2022 में आयोजित किया गया था। किस देश के साथ होता है? तो भारत और सेशल्स के साथ होता है। भारतीय सेना अर्थात सेना का यह एक मिलिट्री एक्सरसाइज हो जाती है, ठीक। सेना, आर्मी, थल सेना की ये एक एक्सरसाइज हो जाती है, आर्मी की एक एक्सरसाइज हो जाती है, राइट। कोई दिक्कत नहीं यहां तक। अब मैं अगर आपको सेशल्स की लोकेशन दिखाऊं, मैं समझाने को कोशिश करता हूं क्योंकि हमारे पास मैप अभी वर्ल्ड का नहीं है। अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं मैप कहां पर है सेशल्स, तो आप बोलेंगे इधर साइड रहा प्यारा भारत, है ना, यहां प्यारा भारत है, और फिर इधर साइड आप देखोगे यहां पर रहा अफ्रीका, अफ्रीका महाद्वीप, है ना, यहां पर रहा मेडागास्कर, मेडागास्कर रहा, यहां मॉरिशस रहा। मेडागास्कर मॉरिशस के ऊपर यहां पर आपको सेशेल्स देखने के लिए मिलता है, ठीक है। ये मेडागास्कर, ये मॉरिशस और ये सेशल्स आपको यहां पर देखने के लिए मिलेगा अफ्रीका के पूर्व में। ये अफ्रीका, तो अफ्रीका के पूर्व में आपको देखने के लिए मिल रहा है सेशल्स, राइट। समझ में आ गया कि कहां पर क्लास है।
कहां पर सेशल्स है? चलिए अब हम देखते हैं यहां पर क्वेश्चन किस प्रकार से आ सकता है। दसवां संयुक्त सैन्य अभ्यास लामितिये 2024 भारत और किस देश की सेना के बीच आयोजित किया गया है? The tenth joint military exercise Lamitiye 24 has been conducted between India and which country? Seychelles, Madagascar, Maldives, Mauritius. उत्तर क्या होगा? और आप यहां पर यह भी देखेंगे तारीख भी लिखी हुई है, 18 से 27 तारीख के बीच पर इसका आयोजन होने वाला है। ठीक, जल्दी से बताइए उत्तर क्या होगा। क्या इसका उत्तर सेशल्स है, मेडागास्कर है, मालदीव है या मॉरिशस है? तो हम लोगों ने क्या देखा, एक बार फिर से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। लामीतिये एक्सरसाइज किस साल? 2024 में। 2024 में कौन सा संस्करण, एडिशन, टेंथ एडिशन, दसवां संस्करण कहां आयोजित हो रहा है? तो आप बोलेंगे सेशल्स में ही आयोजन होने के लिए, आयोजित होने के लिए सेना, हमारी भारतीय सेना गई हुई है, अर्थात ये आर्मी एक्सरसाइज हो जाती है। ठीक है, आर्मी एक्सरसाइज हो जाती है। ठीक, मॉरिशस देश के द्वारा द्रौपदी मुर्मू जी को प्रदान किया गया है अवार्ड, डॉक्टरेट। अच्छा चलिए बहुत बढ़िया, ये हम लोगों ने देख लिया लामितिये के बारे में भी कब से कब तक आयोजित हो रहा है। तो आप बोलेंगे 18 से लेकर 27 मार्च के बीच तक आयोजन हो रहा है। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं यहां तक, नोट्स भी बन गई आपकी। और उत्तर क्या हो गया, आप बोलेंगे option number A, Mauritius. Right, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ा जाए तो और भी कुछ एक्सरसाइज अभी हाल ही के समय पर हुई है। जैसे अगर आप देखते हो दोस्ती एक एक्सरसाइज हो जाती है, यहां पर लिखते हैं हम एक एक्सरसाइज दोस्ती हो जाती है। दोस्ती कौन-कौन से देशों के बीच होती है? तो आपने बोला साहब श्रीलंका के बीच होती है, इसके अलावा मालदीव के बीच होती है और भारत, ये तीन देशों के मध्य दोस्ती एक्सरसाइज होती है। दोस्ती का सिक्सटींथ एडिशन हुआ था। इसके अलावा हमने देखा था भारत शक्ति, भारत शक्ति भारत की तीनों सेनाओं की है ना, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स की एक एक्सरसाइज है जो कि कहां पर आयोजित हो रही थी? तो आपने बोला था पोखरण जैसलमेर में, है ना, जैसलमेर राजस्थान पोखरण।
पोखरण राजस्थान, ठीक है। इसके अलावा कुछ समय पहले ही भारत शक्ति के कुछ समय पहले वायु शक्ति का आयोजन किया गया था, वायु शक्ति का आयोजन किया गया था, ठीक है। तो यह भी कहां पर आयोजन हुआ था? यह भी पोखरण राजस्थान में ही हुआ था। इसके अलावा आपने देखा था एक steadfast defender, steadfast defender, ये नाटो समूह की एक एक्सरसाइज थी, नाटो समूह की एक एक्सरसाइज हुआ करती थी, राइट। कोई दिक्कत नहीं, बहुत जबरदस्त। सूरज, राहुल, अमन, रंजन, निशी, पूजा, चिंकी, शिवम, मोंटी, राजेश, छाया, Pratigya, Roy study, Anjali, very good. चलिए आगे बढ़ते हैं। इस प्रश्न का उत्तर सेशेल्स हो गया। यहां पर मालदीव लिखा है, मालदीव के साथ अभी हम लोगों ने एक एक्सरसाइज देखी दोस्ती। इसके अलावा मालदीव के साथ और भी कई सारी एक्सरसाइज होती हैं जिनके नाम क्या हो जाते हैं, एक हो जाता है एकुवेरिन और एक हो जाता है एकथा, एकथा युद्ध अभ्यास। जापान के साथ अभी कौन सी एक्सरसाइज हुई है, कौन बताएगा? जापान के साथ अभी वीर गार्जियन एक्सरसाइज हुई है, वीर गार्जियन। साथ में एक और होती है, उसका नाम क्या हो जाता है, धर्म गार्जियन। और ये जो लामितिये है, लामितिये इसका मतलब क्या होता है, तो आप बोलेंगे फ्रेंडशिप, मित्रता इसका मतलब होता है, मित्रता इसका मतलब होता है, ठीक है। अगर आपसे बोला जाए मैत्री एक एक्सरसाइज होती है, एक्सरसाइज मैत्री, ये किस देश के साथ में होती है, तो आप बोलेंगे ये होती है थाईलैंड के साथ में, थाईलैंड के साथ में, ठीक है। लेकिन यहीं पर अगर लिखा हो मित्र शक्ति, मित्र शक्ति, मित्र शक्ति, तो यह किस देश के साथ में होती है, तो आप बोलेंगे यह होती है श्रीलंका के साथ में, ठीक है। यहीं पर लिखा हो सिर्फ शक्ति, सिर्फ शक्ति अगर लिखा हो तो यह किस देश के साथ में होती है, तो आप बोलेंगे यह होती है फ्रांस के साथ में। अगर यहीं पर लिखा हो उदार शक्ति तो किस देश के साथ में होगी, तो आप बोलेंगे उदार शक्ति की बात करते हैं तो यह होती है मलेशिया के साथ में। उदार शक्ति ये होती है मलेशिया के साथ में, ठीक है। उदार शक्ति हो गया, हरिमऊ शक्ति हो गया।
ठीक है, रिवीजन हुआ काफी, आगे बढ़ें। हम लोगों को टेंशन हो गया है भाई, पुष्पलता जी ने लिखा है। अरे किस बात का टेंशन हो गया है? मनीषा जी ने लिखा है सर मैं तो पूजा करके आई हूं, खाना बना रही हूं और पढ़ रही हूं। वाह क्या बात है, बहुत बढ़िया। चलिए यहां पर क्या बात की जा रही है, आपको पता है 18वीं लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं और जब भी चुनाव होता है, इलेक्शन होता है, तो वहां पर हर उम्र का व्यक्ति जो भी 18 साल से ऊपर है वह अपना वोट दे सकता है, चाहे वह दिव्यांग हो चाहे वह दिव्यांग ना हो। और ऐसी स्थिति में दिव्यांग जनों को भी वोट आदि देने के लिए, प्रमोट करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए, जागरूकता फैलाने के लिए, उन्हें मोटिवेट करने के लिए एक पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए अलग से एक राष्ट्रीय आइकन के रूप में, है ना, राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में नियुक्त किया गया है शीतल देवी जी को। मैंने क्या बोला, एक बार फिर से ध्यान सुनेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने पैरा आर्चर अर्थात पैरा तीरंदाज, साथ में अर्जुन पुरस्कार की विजेता रह चुकी शीतल देवी को नेशनल पीडब्ल्यूडी आइकन के रूप में अपॉइंट किया है। राष्ट्रीय पीडब्ल्यूडी आइकन के रूप में अपॉइंट किया गया है राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग के द्वारा। पीडब्ल्यूडी मतलब क्या होता है? पर्सन विथ अ डिसेबिलिटी, अर्थात दिव्यांग व्यक्ति आप बोल सकते हो। Person with a disability PWD, इसके आइकन के रूप में शीतल देवी जी को नियुक्त किया गया है। शीतल देवी जी कौन है अगर आप नहीं पहचान पा रहे हैं तो याद करिए para Asian game, para Asian game में दो स्वर्ण पदक जीतने वाली महिला है ना। यहां पर एक व्यक्ति सीधे हाथ से, अपने हाथ से ठीक तरीके से निशाना नहीं लगा पाता है, लेकिन आप देख सकते हो इन्होंने अपने पैर से धनुष को पकड़ा हुआ है और उसकी कमान ये अपनी कमर पर रख के, है ना, अपने कंधे पर रखकर चला रही हैं और दो स्वर्ण पदक इन्होंने जीते। इस प्रकार से यहां पर कीर्तिमान रच दिया है और यह भी बता दिया है कि अगर आप किसी प्रकार के आपके अंदर जो हीनता है, आपके अंदर जो कमी है, उसका बहाना लेकर आप रो रहे हैं कि अरे मेरे पास पैसे नहीं है, मेरे पास अच्छा इंस्टीट्यूट जाने का पैसा नहीं है, मैं कोई जॉब कर रहा हूं, है ना, मेरे ऊपर घर की जिम्मेदारियां हैं, मैं कैसे पढ़ूं, तो सिर्फ और सिर्फ आप बहाना बता रहे हैं अपने आप को, अपनी किस्मत को कि अरे मैं कैसे आगे बढ़ सकता हूं। और आप देखेंगे बहुत सारे ऐसे व्यक्ति आपको मिलेंगे जो कि भगवान ने ही उनको किन्हीं न किन्हीं कमी के साथ भेजा है, फिर भी उन्होंने अपनी किस्मत को चुनौती दी है, किस्मत को आजमाया है और अब पूरा भारत उनका नाम जानता है, है ना।
तो आप लोग को भी कुछ ऐसा करना पड़ेगा ताकि ना सिर्फ आपका परिवार आपके नाम से गौरवान्वित हो, ना सिर्फ आपका प्रदेश बल्कि पूरा देश जब भी आपका नाम सुने तो एक गर्व का अनुभव करे। और आप देखेंगे उसी प्रकार से गर्व का अनुभव किनके ऊपर, शीतल देवी जी के ऊपर है और इसीलिए इन्हें इस बार अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है वर्ष 2024 में। साथ में आप ये भी देखोगे इनको राष्ट्रीय आइकन के रूप में, मतलब अब इनसे लोग प्रेरणा लेंगे, इनके लिए है ना, इसके लिए राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग ने इनको नियुक्त किया है कि सर मैम आप यहां पर आइकन बन जाइए चुनाव आयोग का, ताकि आपको देखकर लोग मोटिवेट होंगे कि यार बताइए एक बेटी यहां पर है जो पूरे देश का नाम रोशन कर रही है और हम घर पे पड़े हुए हैं और आज हमारा हमारा कर्तव्य निभाने का दिन है, हमारे अधिकार उपयोग करने का दिन है, अर्थात मतदान देने का दिन है। ठीक है, तो आप सभी को मतदान देने जरूर जाना है अगर आप 18 साल से ऊपर हैं। अगर 18 साल से नीचे हैं तब भी बहुत बढ़िया बात है, अपने मम्मी पापा आसपास के जो भी भाई बहन हैं उनको मोटिवेट करना है कि नहीं आपको जरूर जाना है। नहीं तो जैसे जिद करते हो ना आप कि मम्मी आज अगर मुझे ये नहीं मिला तो मैं खाना नहीं खाऊंगी, खाना नहीं खाऊंगा, तो उस तरह से जिद कर लीजिएगा कि आज तो आप लोग वोट देने जाएंगे पापा मम्मी, नहीं तो मैं एक दो हफ्ते तक खाना नहीं खाऊंगी, है ना। चलिए अब देखिए सवाल कैसा आ सकता है आपके एग्जाम में। किसे चुनाव आयोग ने अपना राष्ट्रीय पीडब्ल्यूडी आइकन घोषित किया है? Who has been declared by the Election Commission of India as its national PWD icon? अभी जो ssc gd की परीक्षा हुई थी वहां पर आपसे सवाल पूछा गया था कि निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग के द्वारा राष्ट्रीय आइकन के रूप में अपॉइंट किया गया है, और वहां पर आपको एक विकल्प देखने के लिए मिला था राजकुमार राव, है ना, ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी, वही वाले राजकुमार राव। इसके अलावा पंकज त्रिपाठी जी को भी अपॉइंट किया जा चुका है, कालीन भैया पंकज त्रिपाठी जी को भी अपॉइंट किया जा चुका है, और इसके भी पहले सचिन तेंदुलकर जी को, सचिन तेंदुलकर जी को राष्ट्रीय आइकन के रूप में अपॉइंट किया जा चुका है। राष्ट्रीय आइकन चुनाव आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग के द्वारा। ठीक, कोई दिक्कत नहीं। कौन कौन बताएगा राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग के सदस्य के रूप में अभी कौन कौन नियुक्त हुए थे? राजीव कुमार जी अध्यक्ष थे, दो नए सदस्य नियुक्त हुए हैं राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग में, कौन बताने वाला है उन दोनों के नाम, है ना। राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग के सदस्य के नाम कौन बताने वाला है? ठीक है, राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग के अन्य आयुक्तों के नाम मुझे कौन बताने वाला है?
जल्दी से, ठीक। और इस प्रश्न का उत्तर की अगर बात करते हैं, अवनी लेखरा, देवेंद्र झाझरिया, अरुणिमा सिन्हा या शीतल देवी, आप बोलेंगे शीतल देवी इनका नाम हो जाता है। क्या शीतल देवी इनका नाम हो जाता है, राइट। ज्ञानेश कुमार बहुत बढ़िया, सुखबीर सिंह संधू बहुत बढ़िया, क्या बात है। तो आपने बोला अन्य आयुक्त की बात करते हैं तो ज्ञानेश कुमार, ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू। इसके अलावा प्रमुख के रूप में आप राजीव कुमार जी का नाम याद रखेंगे, राजीव कुमार जी का नाम याद रखेंगे, ठीक है। अवनी लेखरा कौन है? आपने बोला साहब पैरालंपिक में, पैरालंपिक में इन्होंने दो स्वर्ण पदक जीते हैं, दो स्वर्ण पदक जीते हैं। किस वाले पैरालंपिक में? टोक्यो 2020-21 के पैरालंपिक में इन्होंने दो स्वर्ण पदक जीते हैं। पैरा शूटिंग से इनका संबंध हो जाता है। देवेंद्र झाझरिया की बात करते हैं तो इन्होंने भी दो स्वर्ण पदक जीते हैं पैरालंपिक के अंदर, और किसमें जीते हैं? जैवलिन थ्रो, भाला फेंक में जीते हैं। वर्तमान में भारतीय पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष ये हैं, है ना, भारतीय पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हैं कौन? देवेंद्र झाझरिया। अरुणिमा सिन्हा कौन है? तो आप बोलोगे अरुणिमा सिन्हा माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई चढ़ने वाली महिला हो जाती हैं, दिव्यांग महिला, है ना। दुनिया की पहली माउंट एवरेस्ट चढ़ने वाली दिव्यांग महिला, दुनिया की पहली महिला एवरेस्ट चढ़ने वाली, ठीक है। इसके अलावा शीतल देवी जी को 2024 का अर्जुन पुरस्कार भी मिला है। इसके अलावा इन्होंने दो स्वर्ण पदक भी जीते हैं पैरा एशियन में।
ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पर अब किसकी बात की जा रही है, तो आप देखिए छठवें नेशनल पैरा बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023-24 की बात की जा रही है। किसकी? छठवां नेशनल पैरा बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023-24। इस तस्वीर को देखिए, बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। पहला कौन सा एडिशन, आप बोलेंगे छठवां संस्करण। कहां किसका होने वाला है? नेशनल पैरा बैडमिंटन चैंपियनशिप का होने वाला है। कब से कब तक? तो 19 से लेकर 23 मार्च 2024 के बीच में आयोजन होने वाला है। इसके अलावा यहां पर आपको छोटा सा टाटा भी लिखा देखने के लिए मिलेगा, अर्थात टाटा के द्वारा इसका आयोजन, टाटा स्टील्स के द्वारा इसका आयोजन किया जाएगा। साथ में भारतीय बैडमिंटन संघ, भारतीय बैडमिंटन संघ और टाटा स्टील्स के द्वारा इसका आयोजन किया जाएगा। कहां पर आयोजन होगा? तो साहब टाटा स्टील किसको है ना, टाटा सिटी किसको बोला जाता है? तो जमशेदपुर को, जमशेदपुर को टाटा सिटी बोला जाता है। तो आहूजा स्टेडियम जमशेदपुर पर ही इसका आयोजन होने वाला है। क्या हमने बात करी है, एक बार फिर से समझिएगा। छठवां पैरा बैडमिंटन टूर्नामेंट राष्ट्रीय चैंपियनशिप, ठीक है। आयोजन कहां पर? मार्च पर आयोजन होने वाला है, 19 से लेकर 23 मार्च के बीच में। किसके द्वारा आयोजन किया जाता है? तो भारतीय बैडमिंटन संघ साथ में टाटा स्टील्स के द्वारा। टाटा द्वारा स्टील नगरी है ना, स्टील सिटी किसको बोला जाता है? तो आप बोलेंगे जमशेदपुर झारखंड को बोला जाता है, और वहीं पर आहूजा स्टेडियम में इसका आयोजन होगा। ठीक, अब देखिए सवाल कैसा आएगा। छठवीं राष्ट्रीय पैरा बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023-24 का आयोजन कहां प्रस्तावित है? Where is the sixth national para badminton championship 23-24 propose to be held? New Delhi, Jharkhand, Goa, Orissa, Uttar. क्या? तो आप बोलेंगे साहब एक बार नोट्स बनाइए जल्दी से सभी लोग। राष्ट्रीय पैरा बैडमिंटन की बात हो रही है, बैडमिंटन, पता नहीं इसका नाम बैड किसने रख दिया, गुड भी तो हो सकता था, गुड मिंटन, लेकिन कोई नहीं, बैडमिंटन है तो बैडमिंटन ही करके याद रखिए, बैडमिंटन चैंपियनशिप। बात किस साल की की जा रही है? 2024 की की जा रही है। कौन सा संस्करण? आप बोलेंगे सिक्स्थ एडिशन की बात की जा रही है। कब से कब तक? 19 से लेकर 23 मार्च 2024 के बीच तक, है ना, 19 से लेकर 24 मार्च 2024 के बीच तक, ठीक है। यहां पर डेट लिखी हुई है 19 से लेकर 23।
19 से लेकर 23 मार्च 2024 के बीच तक। कहां पर? तो आप बोलेंगे जमशेदपुर। जमशेदपुर पर इसका आयोजन होने वाला है। जमशेदपुर कहां है? तो आप बोलेंगे झारखंड के अंदर हो जाता है। किस किस के द्वारा आयोजन होगा? तो भारतीय बैडमिंटन संघ, भारतीय बैडमिंटन संघ, साथ में टाटा स्टील, टाटा स्टील के सहयोग से इसका आयोजन होता है। तो इस प्रकार से आपको लिख लेने हैं, ठीक है, क्लियर। उत्तर क्या हो जाएगा? आप बोलिएगा साहब, अगर उत्तर की हम बात करते हैं तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा झारखंड, राइट। आइए नेक्स्ट, यहां क्या बात की जा रही है? प्रसार भारती। प्रसार भारती आपने देखा होगा कि पहले इसके दूरदर्शन है ना, वर्तमान में दूरदर्शन, ऑल इंडिया रेडियो, ये सारे जो नाम हैं अलग अलग प्रकार से प्रसार भारती के ही नाम हो जाते हैं। आपको यहां पर एक जानकारी भी देखने के लिए मिलेगी कि Akhil Bharatiya radio, all India radio, जिसे हम आधिकारिक तौर पर 1956 से आकाशवाणी के रूप में जानते हैं, भारत का राष्ट्रीय सार्वजनिक रेडियो प्रसारक और प्रसार भारती का एक प्रभाग है। ठीक है, मैंने क्या बोला? ऑल इंडिया रेडियो, जिसे 1956 से आकाशवाणी के रूप में जाना जाता है, भारत के राष्ट्रीय सार्वजनिक रेडियो प्रसारक और प्रसार भारती का एक प्रभाग है और 1930 में इसकी स्थापना हुई थी। किसकी? ऑल इंडिया रेडियो की बात यहां पर की गई। इसके अलावा 1990 में जो दूरदर्शन और ऑल इंडिया रेडियो, ये एक अधिनियम के माध्यम से इनको अलग कर दिया गया और यह अधिनियम उन्नीस में लागू किया गया। दूरदर्शन की अगर बात करते हैं तो यही दूरदर्शन 1959 में स्टैब्लिश होता है। आकाशवाणी की बात करते हैं तो 1936 में स्टैब्लिश होता है। इसके अलावा प्रसार भारती है ना, जिनको अलग अलग करके किया गया, तो आप बोलेंगे प्रसार भारती की अगर बात करते हैं तो प्रसार भारती उन्नीस में स्थापित किया गया, नई दिल्ली पर मुख्यालय और अध्यक्ष नवनीत कुमार सहगल जी अपॉइंट हुए हैं। यहां पर क्या जानकारी की बात की गई कि अभी अभी नवनीत कुमार सहगल जी, जो कि एक आईएएस अधिकारी हो जाते हैं, रिटायर्ड हो जाते हैं, तो इनको प्रसार भारती के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। प्रसार भारती जिसकी स्थापना उन्नीस में होती है, ठीक है, प्रसार भारती जिसका मुख्यालय नई दिल्ली पर हो जाता है, उसी के अध्यक्ष के रूप में नवनीत कुमार सहगल, नए अध्यक्ष प्रसार भारती, नए अध्यक्ष प्रसार भारती नवनीत कुमार सहगल, नए अध्यक्ष नवनीत कुमार सहगल। ठीक, तस्वीर भी आप देख सकते हो। सवाल देखिए।
प्रसार भारती का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new chairman of Prasar Bharati? Navneet Kumar Sehgal, Kishore Makwana, Nayab Singh Saini, Gyanesh Kumar. उत्तर क्या? तो ज्ञानेश कुमार निर्वाचन आयुक्त नियुक्त हुए हैं, निर्वाचन आयुक्त नियुक्त हुए हैं, ठीक है। नायब सिंह सैनी कौन? तो आप बोलेंगे हरियाणा के मुख्यमंत्री नियुक्त हुए हैं, हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त हुए हैं। किशोर मकवाना की बात करते हैं तो ये अध्यक्ष बने हैं, किस चीज के अध्यक्ष बने हैं? आप बोलेंगे एनसीएससी, राष्ट्रीय जनजाति, है ना, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति, scheduled caste, national commission for scheduled caste के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुए हैं किशोर मकवाना। और इस प्रश्न का उत्तर नवनीत कुमार सहगल हो जाएगा, ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट, यहां क्या बात की जा रही है? पीएम सूरज। पीएम सूरज क्या है? एक राष्ट्रीय पोर्टल हो जाता है सर। सर क्या पीएम सूरज का भी कोई फुल फॉर्म है? बिल्कुल है पीएम सूरज का फुल फॉर्म क्या है सर, एक बार बता दीजिए। तो देखिए, पीएम मतलब प्राइम मिनिस्टर, SURAJ मतलब क्या हो जाता है? तो आप बोलेंगे सामाजिक उत्थान और रोजगार आधारित जन कल्याण। क्या बोला गया? पीएम सूरज। ऐसा नहीं सोचना है कि सर एक सूर्य घर योजना आई थी, है ना, एक सूर्योदय योजना आई थी और यहां पर सूरज योजना आ रही है, तो इसका संबंध भी क्या वो आ, घरों के ऊपर सौर पैनल लगाने से या 300 यूनिट बिजली उपलब्ध कराने से, क्या इसी से इसका संबंध है? जी नहीं। पीएम सूरज का संबंध किससे है? तो आप एक बार इसका फुल फॉर्म अगर देखेंगे तो सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। प्राइम मिनिस्टर, इसके अलावा ये क्या था? एस से आपने बोला सामाजिक, एस से सामाजिक उत्थान और रोजगार आधारित जन कल्याण, ठीक है। सामाजिक उत्थान अर्थात जो हमारे पिछड़े वर्ग हैं, जो हमारे दबे हुए वर्ग हैं, ठीक है, उनको समाज की मुख्य धारा से जोड़ना, उनको समाज में ऊपर उठाना, यही इसका मुख्य उद्देश्य हो जाता है, ठीक। फिर से एक बार बोलिए, सूरज का फुल फॉर्म पीएम मतलब prime minister, S U R A J, S U मतलब सामाजिक उत्थान, आर ए जे मतलब और रोजगार आधारित जन कल्याण, ठीक। प्रधानमंत्री सामाजिक उत्थान और रोजगार आधारित जन कल्याण, ठीक है।
सर 14 मार्च की पीडीएफ नहीं मिली। अच्छा, नहीं मिली, ठीक है, एक बार टीम से चेक करवा लेंगे। अगर क्लास हुई थी 14 मार्च को तो आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवा दी जाएगी, राइट। शुभारंभ की बात कर रहे हैं तो आपने बोला मार्च 2024 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इस पोर्टल की शुरुआत की गई थी। सामाजिक उत्थान और रोजगार आधारित जन कल्याण इसका फुल फॉर्म हो जाता है। इसके लक्ष्य की बात करते हैं तो अनुसूचित जनजाति, ये आप देखेंगे अनुसूचित जाति और पिछड़े वर्गों, साथ में स्वच्छता श्रमिक आदि देश भर के पात्र व्यक्तियों को ऋण सहायता उपलब्ध कराना ही इसका मुख्य कार्य हो जाता है। ऋण सहायता अर्थात लोन लेंगे और अपना अलग-अलग प्रकार से व्यवसाय आदि खोल सकते हैं, इसका यहां पर बात की जा रही है। अब आप जल्दी से सवाल देखेंगे और तब तक मैं थोड़ा सा पानी पीऊंगा, है ना। जल्दी से आप सभी सवाल देखकर उत्तर बताइए। एक बच्चे ने लिखा है प्रधानमंत्री सामाजिक उड़ान। ये उड़ान है या उत्थान है? ध्यान से पढ़िए, ये उड़ान है या उत्थान है, है ना? उत्थान, ठीक। प्रधानमंत्री सामाजिक उत्थान और रोजगार आधारित जन कल्याण, ये इसका हो जाता है फुल फॉर्म। किसके द्वारा शुभारंभ? तो आप बोलेंगे पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा उद्घाटन किया गया। किस कार्य से संबंधित हो जाता है, है ना? तो आपने पहले आप लिखेंगे पीएम सूरज पोर्टल, ये हो जाता है, ठीक है, पीएम सूरज पोर्टल ये हो जाता है। उद्देश्य क्या है? तो आप बोलेंगे अनुसूचित जाति, शेड्यूल कास्ट और जो पिछड़ा वर्ग है, है ना, बैकवर्ड क्लास, साथ में जो सफाई वाला श्रमिक वर्ग है, श्रमिक, इसके अलावा सफाई स्वच्छता कर्मी आदि जो हो जाते हैं, उनके लिए यह मुख्य रूप से बनाया गया है। यहां पर आप देख सकते हो, ठीक है।
स्वच्छता श्रमिक आदि, उनके लिए किसके द्वारा शुभारंभ किया गया? आप बोलेंगे नरेंद्र मोदी जी के द्वारा शुभारंभ किया गया। और यह क्या लिखा है? अनुराग ठाकुर लिखा है, द्रौपदी मुर्मू हमारे राष्ट्रपति, अमित शाह हमारे देश के गृह मंत्री। अनुराग ठाकुर जी के द्वारा अभी एक कीर्ति नाम की पहल शुरू करी गई है। कीर्ति का फुल फॉर्म कौन बताएगा? कीर्ति का फुल फॉर्म कौन बताएगा? Khelo India rising talent identification, ठीक है, Khelo India rising talent identification मतलब खेलो इंडिया के तहत 9 से लेकर 18 साल के जो भी राइजिंग टैलेंट मतलब उभरते हुए जो प्रतिभाएं हैं उनको आइडेंटिफाई करना, यही इसका उद्देश्य हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां क्या बात की जा रही है, देखिए एक ऐसी परीक्षा जो कि ना कभी कैंसिल होती है और इसकी डेट भी जो दे दी जाती है, जैसे आप लोग के एग्जाम की डेट आगे बढ़ती रहती है, कभी-कभी तो आप लोगों के एग्जाम पेपर वगैरह लीक भी हो जाते हैं, है ना, कभी-कभी होते ही नहीं है, पता नहीं पांच पांच दस दस साल एग्जाम ही पेपर नहीं होते हैं। लेकिन एक ऐसी परीक्षा जो, जो हमारे कानून बनाने वाले लोग हैं, विधायिका है, कार्यपालिका है, उनका चुनाव करने के लिए होती है। हर पांच साल में एक बार यह, यह परीक्षा आयोजित कराई जाती है। और इस परीक्षा को आयोजन करने वाली संस्था कौन है? आप बोलेंगे राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग। और कौन से नंबर की परीक्षा होने वाली है? तो आप बोलेंगे साहब लोकसभा की परीक्षा है और यह परीक्षा 18वें क्रमांक की होने वाली है। पहले क्रमांक की लोकसभा परीक्षा कब हुई थी? तो आप बोलेंगे 1952, 1952 में पहले लोकसभा के आम चुनाव हुए थे। भारत के पहले आम चुनाव 1952 में हुए थे। और आपने बोला साहब यहां पर अब 18वीं लोकसभा के लिए आप सभी वोट देंगे। कब आप देंगे साहब? 19 अप्रैल, 26 अप्रैल, 7 मई, 13 मई, 20 मई, 25 मई और 1 जून को, अर्थात 7 चरणों पर यह परीक्षाएं आयोजित, आयोजित की जाएंगी। ठीक है, कितने पर? 7 पर। और देखिए ये लिखा भी हुआ है 19 अप्रैल से लेकर 1 जून के बीच यह चुनाव आयोजित होंगे। और चुनाव के रिजल्ट कब दिए जाएंगे? आपका, आपकी परीक्षा कब होगी? हो जाती है परीक्षाएं, रिजल्ट भी नहीं आता है, है ना। लेकिन आप देखेंगे सरकार ने पहले ही बता दिया है, यहां पर चुनाव आयोग ने पहले ही बता दिया है कि साहब 19 से लेकर 1 तारीख के बीच में परीक्षा होगी। परीक्षा के रिजल्ट कब आएंगे, परिणाम कब घोषित होंगे? 4 जून को घोषित होंगे। बोलो हाँ, ठीक है। वैसे ये चीज ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्यों ज्यादा महत्वपूर्ण है? क्योंकि यहां पर पूरे देश का कानून बनाने वाली जो संस्था है उसका चुनाव किया जाता है। आप लोगों के पास अधिकार होता है, आप लोगों का कर्तव्य भी होता है कि अपने वोट का, अपने मताधिकार का उपयोग करिए और है ना, जैसे अलग-अलग चुनाव आयोग द्वारा भी अलग-अलग लोगों को आइकन के रूप में अपॉइंट किया जाता है ताकि जागरूकता बढ़े, ज्यादा से ज्यादा लोग आए और वोट दें। ठीक है, तो आप लोगों को भी वोट आदि देता है, ये आपका अधिकार है, आपका कर्तव्य है। ठीक, तो ये देखिए यहां पर सारी जानकारी की बात की गई है, राइट। अब देखिए सवाल कैसा कैसा आ सकता है। 18वीं लोकसभा, पहला सवाल तो यही पूछा जा सकता है कि वर्ष 2024 में किस क्रमांक की लोकसभा के चुनाव आयोजित होने वाले हैं? तो आप बोलेंगे साहब 18वीं लोकसभा के चुनाव आयोजित होंगे वर्ष 2024 में। ठीक, मतलब जो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं वो 17वीं लोकसभा के नेता हो जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा यहां पर सवाल जो पूछा जा रहा है, 18वीं लोकसभा चुनाव 2024 कितने चरणों में प्रस्तावित है, है ना? In how many phases are the 18th Lok Sabha elections 24 proposed? के चुनाव कितने चरणों में होंगे? 3 चरण, 5 चरण, 7 चरण, 9 चरण। तो आप बोलेंगे वही चरण जितने हमारी दुनिया में महाद्वीप हैं, कंटिनेंट्स हैं, कितने? 7। महेंद्र सिंह धोनी का जर्सी नंबर वो भी 7 है ना, उतने ही चरणों पर यह प्रतियोगिता, यह आप बोलेंगे यह चुनाव आयोजित होगा 7 चरणों में। ठीक है, नेक्स्ट यहां क्या बात की जा रही है, देखिए टाटा सन्स के पूर्व चेयरमैन रह चुके, टाटा कंपनी के वर्तमान में आप मुखिया बोल सकते हो, इनका नाम हो जाता है श्री रतन टाटा। और श्री रतन टाटा जी को अभी-अभी प्रतिष्ठित पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। किस अवार्ड से? पीवी नरसिम्हा राव अवार्ड से सम्मानित किया गया है। किसको सम्मानित किया गया है? तो आप बोलेंगे रतन टाटा जी को सम्मानित किया गया है। रतन टाटा जी कौन है? तो आप बोलेंगे टाटा इनके नाम के आगे लगा हुआ है, मतलब आप समझ सकते हो नाम से ही कि टाटा कंपनी के पूर्व चेयरमैन रह चुके हैं, टाटा कंपनी के वर्तमान मालिक हो जाते हैं, है ना। रतन टाटा इनका नाम हो जाता है। और भी आपसे ssc gd की और भी परीक्षाओं में कई सवाल पूछे गए हैं, है ना। पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल अवार्ड इनको मिला है अभी, इसके कारण ये चर्चा में आए हैं। इसके अलावा अभी अभी जो ssc gd की परीक्षा हुई थी उसमें आपसे यह सवाल पूछा गया था कि बता दीजिए जो ये परीक्षा रतन टाटा जी हो जाते हैं, इन्हें उद्योग रत्न सम्मान, उद्योग रत्न सम्मान किस सरकार के द्वारा प्रदान किया गया है? उद्योग रत्न सम्मान किस सरकार के द्वारा प्रदान किया गया है? तो आप बोलेंगे महाराष्ट्र सरकार द्वारा, महाराष्ट्र सरकार द्वारा उद्योग रत्न सम्मान प्रदान किया गया है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया का, ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च सम्मान भी प्रदान किया जा चुका है। इसके अलावा इन्हें पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है 2008 के आसपास। और अभी पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल पुरस्कार इन्हें लोक कल्याणकारी कार्य के लिए प्रदान किया गया है। ठीक है, लोक कल्याणकारी कार्य के लिए प्रदान किया गया है। ठीक, किसको? रतन टाटा जी को, रतन टाटा जी को। और हमारे पास जो विकल्प हैं जैसे रिकेन यामामोटो, ये कौन हो जाते हैं? तो रिकेन यामामोटो को प्रदान किया गया है कौन सा पुरस्कार? आप बोलेंगे प्रिज्कर, प्रिज्कर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, है ना। प्रिज्कर जो कि वास्तुकला के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। नीता अंबानी जी को कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो आप बोलेंगे इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड, मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता के अंदर ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, ह्यूमैनिटेरियन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, इसके अलावा शिनी शेट्टी मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता इकहत्तरवीं जो कि भारत में मुंबई में आयोजित हुई थी, वहां पर भारत का नेतृत्व किया था शिनी शेट्टी ने। ठीक है, चलिए इस प्रश्न का उत्तर रतन टाटा जी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। ये कौन है? मोहम्मद मुस्तफा। मोहम्मद मुस्तफा इनका नाम हो जाता है। आपको पता है अभी इजराइल और हमास के मध्य युद्ध हुआ, जो हमास स्थित हो जाता है गाजा पर स्थित हो जाता है, है ना। और गाजा जो है मुख्य रूप से फिलिस्तीन का एक भाग हो जाता है। किसका? फिलिस्तीन का। और उसी फिलिस्तीन द्वारा प्रधानमंत्री के रूप में अभी मोहम्मद मुस्तफा को नियुक्त किया गया है। कुल मिलाकर जो अभी गाजा की बहुत ही दयनीय स्थिति है, तो गा, गाजा के विकास के लिए ये अब उत्तरदायी होंगे। ठीक है, चलो सवाल देखिए कैसा आ सकता है। नए फिलिस्तीनी प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new Philistine Prime Minister? Mohammad Muizzu, Mohammad Mustafa, Asif Ali Zardari या अजय माणिकराव खानविलकर। अजय माणिकराव खानविलकर कौन हो जाते हैं? तो आप बोलेंगे सर ये लोकपाल हो जाते हैं भारत के। ठीक, लोकपाल अध्यक्ष हो जाते हैं। ठीक, अध्यक्ष लोकपाल हो जाते हैं कौन? अजय माणिकराव खानविलकर। ये आसिफ अली जरदारी कौन हो जाते हैं? तो ये चौदहवें, फोर्टीन्थ, चौदहवें राष्ट्रपति हो जाते हैं। कहां के? आप बोलेंगे ये हो जाते हैं पाकिस्तान के। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। मोहम्मद मुइज्जू कौन हो जाते हैं? तो ये राष्ट्रपति हो जाते हैं। राष्ट्रपति तो हो जाते हैं लेकिन कहां के हो जाते हैं? तो आप बोलेंगे मोहम्मद मुइज्जू राष्ट्रपति हो जाते हैं मालदीव के, मालदीव के। आज हम लोगों ने सेशल्स के बारे में भी पढ़ा है ना, पहले ही सवाल में हम लोगों ने सेशल्स के बारे में पढ़ा। तो आपको याद रखना है सेशल्स की जब बात करते हैं तो इसकी राजधानी विक्टोरिया हो जाती है, विक्टोरिया कैपिटल। ठीक है, करेंसी रूपी, रूपी यहां की करेंसी हो जाती है, करेंसी अर्थात मुद्रा, मुद्रा क्या हो जाती है? करेंसी हो जाती है रूपी। विक्टोरिया राजधानी सेशल्स की और रूपी हो जाती है करेंसी। ठीक है, चलिए तो यह सवाल भी हमने लोगों ने देख लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पर लिखा भी हुआ है कि नए फिलिस्तीनी प्रधानमंत्री मोहम्मद मुस्तफा का लक्ष्य गाजा युद्ध के बाद फिलिस्तीनी भूमि के शासन को एकजुट करना, पुनर्निर्माण प्रयासों की देखरेख करना और हमास और इजराइल से राजनीतिक खरीद की मांग करना। ठीक, अब यहां देखिए, अभी जो आतंकवाद आदि है, आतंकवाद और आतंकवाद से आधारित से प्रेरित जो भी अपराध आदि हो जाते हैं तो उनके नियंत्रण के लिए आप बोलेंगे यहां पर एक एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है, जिस एप्लीकेशन का नाम हो जाता है संकलन। संकलन किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो एनआईए, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के द्वारा लॉन्च किया गया है और इसको लॉन्च करने का कार्य हमारे गृह मंत्री श्री अमित शाह जी ने किया है। ठीक, एनआईए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के द्वारा, जो जो कि गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। अगर यह गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है तो इसके पूरे उत्तरदायित्व कौन किसके पास हो जाएंगे? अमित शाह जी के पास हो जाएंगे। हमारे गृह मंत्री, गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री अमित शाह जी के पास यह हो जाता है। ठीक है, देखिए सवाल, अमित शाह ने आतंकवाद और अपराध में समन्वय बढ़ाते हुए एनआईए के digital criminal case management system और जम्मू और कोच्चि में दो शाखा कार्यालयों का उद्घाटन किया। रायपुर में एक आवासीय परिसर और एक नए आपराधिक कानून को समझने के लिए एक मोबाइल ऐप को भी लॉन्च किया गया।
एप्लीकेशन का नाम क्या है? संकलन। संकलन क्या संकलन करेगा? तो आप बोलेंगे संकलन किया जाएगा आपराधिक मुद्दों, मामलों आदि का। ठीक है, ये वही अमित शाह जी हैं जिन्होंने अभी अभी सीएए है ना, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को भी लागू किया था। एक मोबाइल ऐप संकलन किसने लॉन्च किया? Who launched mobile app Sankalan? आप बोलेंगे एनआईए, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से इसका संबंध हो जाता है और यह गृह मंत्रालय के अधीन आती है, तो गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा यह लॉन्च किया गया है। Option B will be correct answer. ठीक, नेक्स्ट, यहां पर चीजें भी लिखी हुई हैं कि इन विकासों का उद्देश्य आतंकवाद और अपराध से निपटने में एनआईए की परिचालन प्रभावशीलता और न्याय वितरण में सुधार करना होगा। अब देखिए कुछ बातें हो गई हैं, कुछ बातें बाकी हैं, तो उन बातों को देख लेते हैं वन लाइनर के रूप में बस, है ना। ये आप एक बिल्डिंग देख रहे हो, ये बिल्डिंग क्या है? तो आप बोलोगे हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा नई दिल्ली में नौसेना के नए मुख्यालय भवन का, अर्थात नौसेना भवन का उद्घाटन किया गया है। नौसेना भवन भारतीय नौसेना का पहला स्वतंत्र मुख्यालय होगा, भारतीय नौसेना का पहला स्वतंत्र मुख्यालय होगा। अब तक भारतीय नौसेना के राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में तेरह विभिन्न स्थानों में संचालन कर रही है। ठीक, तो आप बोलोगे राष्ट्रीय नौसेना मुख्यालय नई दिल्ली में नौसेना भवन, ठीक है, और किसके द्वारा उद्घाटन किया गया? तो राजनाथ सिंह जी, जो कि हमारे देश के गृह मंत्री हो जाते हैं। ये क्या हो जाता है? तो आप बोलेंगे हाल ही में भारतीय सेना ने राजस्थान के जोधपुर में पहला अपाचे लड़ाकू हेलीकॉप्टर स्क्वाड्रन बनाया है। अमेरिकी विमान दिग्गज कंपनी बोइंग द्वारा इसका निर्माण किया गया है। हवा में टैंक आदि ले जाने के रूप में इसको जाना जाता है। ठीक है, हवा में टैंक आप देखोगे इस प्रकार से होता है, इसमें बड़े-बड़े हथियार के लिए है ना चीजें लगी होती हैं, इसको हवा का टैंक बोला जाता है। ठीक है, विशेष रूप से इंडियन एयरफोर्स पहले से ही 22 अपाचे हेलीकॉप्टर का एक बेड़ा संचालित करता है, जिन्हें पूर्वी और पश्चिमी मोर्चों पर तैनात किया जाता है। मुख्य रूप से जो पाकिस्तानी सीमा है वहां पर ये बड़े काम में आते हैं। ठीक है, चलिए इसके अलावा यहां क्या जानकारी की बात की जा रही है, केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री श्री परसोत्तम रूपाला, ये आप देख सकते हो श्री परसोत्तम रूपाला जी की तस्वीर हो जाती है। तो इन्होंने गुजरात के राजकोट में इंजीनियरिंग एसोसिएशन में सागर परिक्रमा, सागर परिक्रमा नामक एक पुस्तक और वीडियो का विमोचन किया। इस पुस्तक में तटीय मछुआरों के सामने आने वाली चुनौतियों और उनकी संस्कृति, भारत की धार्मिक और पारंपरिक मत्स्य पालन विरासत के बारे में अंतर्दृष्टि प्रदान करती है। ठीक है, पुस्तक का नाम क्या? आप बोलेंगे सागर परिक्रमा। सागर परिक्रमा, एक बार फिर से सागर परिक्रमा। ठीक, नेक्स्ट, यहां क्या बात की जा रही है? नीति आयोग के द्वारा वोकल फॉर लोकल, नीति आयोग के द्वारा वोकल फॉर लोकल नाम से पहल शुरू करी गई है। वोकल मतलब बोलना, फॉर मतलब के लिए, लोकल मतलब जो हमारी स्थानीय चीजें हैं उनके लिए। तो कुल मिलाकर जो क्षेत्रीय चीजें हैं, स्थानीय चीजें हैं, उनको बढ़ावा देने के लिए वोकल फॉर लोकल नाम से एक पहल शुरू करी गई है। किसके द्वारा? नीति आयोग के द्वारा। यही जानकारी यहां पर लिखी गई है। कुल मिलाकर आत्मनिर्भरता को बढ़ाना इसका एक मुख्य उद्देश्य हो जाता है। ठीक है, चलिए अब आपके लिए एक होमवर्क का सवाल, रक्षा क्षेत्र में अपाचे क्या है? What is Apache in defence sector? क्या यह एक नौसेना जहाज है, क्या यह एक मिसाइल है, क्या यह एक हेलीकॉप्टर है, या यह एक मल्टी रॉकेट लॉन्चर हो जाता है? तो अपने उत्तर आपको बताने हैं कमेंट बॉक्स में। बहुत सारी खबरों पर हमने नजर मारी है और इसी प्रकार से खबरों के साथ हम लोग रोज मिलते हैं। ठीक है, तो फूलवती जी हमारे साथ हैं, वंदना, एन आर, शुभम, इंडियन, जाहिदा, बबीता, अंकित कुमार, राहुल, रंजन, मिथिलेश, निक्की, उदय, अजय, सारा भी हमारे साथ हैं, अनु भी हमारे साथ हैं, जोधा भी हमारे साथ हैं। तो ठीक है, अब हमारी मुलाकात होगी अगली क्लास में और भी कई सारी खबरों के साथ, महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट खबरों के साथ बात होगी। इस प्रश्न का उत्तर जितना विस्तार से हो सके, जितने अभी हम लोगों ने रक्षा क्षेत्र के बारे में बातें करी हैं, जो जो आपको याद आ रही होंगी, पहले आप रिवीजन करेंगे, फिर जितना विस्तार में हो सके आप उत्तर लिखेंगे कमेंट बॉक्स में। ठीक है, आपका उत्तर ना सिर्फ आपके रिवीजन काम में आता है, बल्कि आपके और भी कई साथी उससे रिवीजन करते हैं और उनका भी काफी ज्यादा सहायता होती है, उनकी भी काफी ज्यादा हेल्प होती है। ठीक है, हमारी मुलाकात होगी अगली क्लास में। ढेर सारा प्यार आप सभी को, अपना ख्याल रखिएगा, मम्मी पापा की बात मानिएगा। जय हिंद।